हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हमारे घर और बाहर का ऐसा कुछ काम होता है जो कभी ख़त्म ही नहीं होते। अगर वही काम थोड़ा सा टिप्स के थ्रू करें ना, काम एकदम आसान हो जाएगा और हम पैसे का भी थोड़ा सा बचत कर सकते हैं। ऐसे ही कुछ छोटे छोटे किचन टिप्स शेयर करेंगे, चलिए देख लेते हैं। पहला जो टिप्स है ब्रोकोली को लेकर। ब्रोकोली तो हम खाने में सभी पसंद करते हैं, लेकिन अगर हम इस तरह से ब्रोकोली को खाएंगे ना, इससे क्या होगा, हमारा शरीर ना ख़राब हो जाएगा। क्योंकि ब्रोकोली में जो क्षार यूज़ होता है ना, वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। तो हम कैसे इसको खाएं जो हमारा ब्रोकोली का जो पौष्टिक है ना, वो हमारा शरीर में जा सके। पहले क्या करेंगे, थोड़ा सा गर्म पानी ले लेंगे, उसमें दे देंगे नमक। नमक दे के अच्छे तरीके से मिला लेंगे। फिर जो ब्रोकोली मैंने यहाँ पर छोटे छोटे पीसेस करके कट किए थे ना, वो ब्रोकोली को इस पानी में पाँच मिनट तक डुबो कर रख देंगे। इससे क्या होगा, इसके अंदर जितने भी कीड़े मकोड़े हैं वो भी बाहर चला जाएगा। अगर कोई रासायनिक क्षार इसमें यूज़ हुआ तो वो भी चला जाएगा नमक के कारण। ज़रूर ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा। फिर आप ब्रोकोली या कलीफ्लावर जो भी पकाने चाहते हैं सब्जी, मिनट पानी में डुबोने के बाद पानी इस तरह से बाहर निकल लेंगे। ब्रोकोली को ये टिप्स ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, इससे क्या होगा, आप लोग कम बीमारी में पड़ेंगे। टिप्स अगर थोड़ा से भी यूज़फुल लगे तो ज़रूर अप्लाई करना। चलिए अगला टिप्स देख लेते हैं। अगला टिप्स है मिक्सर जार को लेकर। मिक्सर जार तो हम सभी घर में यूज़ करते हैं कोई भी चीज़ पेस्ट करने के लिए, लेकिन जब भी हम इसको क्लीन करते हैं फिर क्या करते हैं, इसको इस तरह से रख देते हैं। इसके अंदर जो पानी है ना, मिक्सर जार का जो ब्लेड है, देखा जाता है कुछ ही दिनों में ना जंग लग जाता है, जिसके कारण इसका जो धार या शार्पनेस होता है ना, वो भी ख़त्म हो जाता है। हम क्या करते हैं, मार्केट जाकर नए वाला मिक्सर जार खरीद कर लेकर आते हैं, नहीं तो ब्लेड को चेंज करना पड़ता है। इससे बहुत ही ज़्यादा पैसे का भी खर्च हो जाता है। छोटा सा टिप्स है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपका जो मिक्सर जार है ना, वो लंबे टाइम के लिए यूज़ कर सकेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर गैस को ऑन कर लिया है। ये टिप्स भी अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। गैस के ऊपर इस तरह से रखेंगे, फिर क्या होगा, आपके जो ब्लेड में पानी है ना, वो एकदम से सूख जाएगा। फिर आप फ्लेम को बंद कर दीजिएगा। इस तरह से एक या दो मिनट के लिए रखने से क्या होगा, बर्नर जो गर्म है ना, गर्म के कारण एकदम से पानी सूख गया है। देखिए इस तरह से करेंगे ना, ब्लेड में थोड़ा सा भी पानी नहीं रहेगा। और एक टिप्स है, जब आप इसको क्लीन करेंगे पानी से, फिर पोंछ लीजिएगा कोई कपड़ा से, थोड़ा सा ऑयल इस तरह से अगर ब्लेड में लगा देंगे तो क्या होगा, ऑयल का कारण ना इसमें जंग नहीं लगेगा। छोटा सा टिप्स है, ज़रूर अप्लाई करना। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आप लोगों को काम आएगा। चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं। हम कई बार बाज़ार से जब मिर्च खरीद कर लेकर आते हैं ना, ग्रीन चिली, कई बार देखा जाता है हम फ्रीज में इसको स्टोर करके रख देते हैं, लेकिन 10 या 12 दिन में ही ना एकदम से सूख जाता है। कई लोग तो हम जो ग्रीन मिर्च है ना, हरा मिर्च, ऐसे ही खाने में यूज़ करते हैं कच्चा। तो इसको फ्रेश रखने के लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा सरसों का तेल ले लेंगे, फिर अच्छे तरीके से ना सरसों का तेल इस तरह से हरे मिर्च के ऊपर लगा देंगे। इससे क्या होगा, एक ऑयल का लेयर आ जाएगा। जो हमारा हरे मिर्च है ना, 20-25 दिन के लिए एकदम फ्रेश ताज़ा रहेगा, एक भी मिर्च आपका सूख भी नहीं जाएगा। टिप्स हम देख लेते हैं। हमारे घर में गैस चूल्हा तो हम सभी लोग ही यूज़ करते हैं खाना पकाने के लिए, लेकिन फ्रेंड कई बार देखा जाता है ना, गैस का बर्नर में ना थोड़ा सा डिस्टर्ब आने लगता है। जो छोटे-छोटे होल होता है उसके अंदर से आग भी अच्छे तरीके से बाहर नहीं निकल आते हैं। तो हम गैस ओवन को तो रेगुलर ही सभी लोग क्लीन करते हैं, लेकिन हमारा जो बर्नर है ना, इसको भी क्लीन करना चाहिए हफ्ते में 4 या 5 दिन, नहीं तो इससे क्या होगा, हमारा बहुत ही ज़्यादा गैस खर्च हो जाएगा। इसके लिए क्या करेंगे, मैंने ले लिया है यहाँ पर एक बर्तन, बर्तन में मैं डाल दूँगी थोड़ा सा नमक, एक चम्मच नमक। मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक का बर्तन ले लिया है, प्लास्टिक का बर्तन ही आप यहाँ पर यूज़ करना। फिर क्या करेंगे, हमारे जो गैस का बर्नर है ना, इस तरह से पानी में डाल देंगे। इसके में दे देंगे थोड़ा सा हार्पिक। मैं जो हार्पिक यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ना, एक किचन में ही यूज़ करती हूँ। देखिए अच्छे तरीके से एक चम्मच हार्पिक मैंने डाल दिया है। एक पुराना टूथब्रश की मदद से अच्छे तरीके से मिलाकर मैंने यहाँ पर पाँच मिनट के लिए रख दिया था। फिर जो हमारा पुराना टूथब्रश है ना, इसकी मदद से थोड़ा सा इस तरह से स्क्रब कर लेंगे। इससे क्या होगा, अगर बर्नर के कोई होल में गंदगी जमा है या तेल जमा है वो क्लीन हो जाएगा। दोनों ही बर्नर को इस तरह से क्लीन कर लेंगे। इससे बर्नर ना एकदम से नए जैसा चमक उठेगा, सारी गंदगी जो था क्लीन हो जाएगा।
इससे ना हमारा गैस बहुत ही आसानी से बाहर निकल आएगा। देखिए क्लीन करने के बाद ना कितना अच्छे तरीके से क्लीन हो गया है। आप भी इस तरह से गैस बर्नर को क्लीन कर सकते हैं, इससे आपका गैस का खर्चा बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा। तो चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया एक बर्तन। बर्तन के अंदर मैं डाल रही हूँ इलायची, दालचीनी या हमारे यहाँ पर जो स्टार मसाला है ना, इस तरह का सारे मसालों को क्या करेंगे, छोटे-छोटे करके पीसेस कर लेंगे। के ऊपर एक कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई को गरम कर लेंगे। फिर जो मसाला है ना कढ़ाई में डाल देंगे। इसको क्या करेंगे, एक मिनट के लिए इस तरह से गरम कर लेंगे। ज़्यादा गरम मत कीजिएगा तो मसाला जो है ना एकदम से जल जाएगा। मसाला जब आधा हो जाएगा ना, इसके अंदर डाल देंगे चार चम्मच जीरा। आप यहाँ पर जीरा के बदले धनिया भी डाल सकते हैं। हुआ लाल मिर्च भी मैंने यहाँ पर डाल दिया है, छः या सात ठो। फिर क्या करेंगे और एक मिनट के लिए इस तरह से इसको गरम कर लेंगे। फिर गैस को बंद कर देंगे, मसाला को ठंडा कर लेंगे। फिर मैंने यहाँ पर ले लेंगे एक मिक्सर जार। मिक्सर जार के अंदर सारे मसाले को इस तरह से डाल देंगे। इसके अंदर और दो चीज़ या ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर ले लिया है हल्दी पाउडर, एक चम्मच करीब हल्दी पाउडर इसमें डाल देंगे। फिर क्या करेंगे, थोड़ा सा शक्कर और थोड़ा सा नमक इस तरह से डाल देंगे। अच्छे तरीके से पाउडर बना लेंगे। हम जब भी मार्केट से मैगी या इस तरह से मसाला खरीद कर लेकर आते हैं ना, इस तरह का मसाला में कोई भी कलर केमिकल ऐड रहता है। अगर हम घर पर ही इस तरह का मैगी जैसा मसाला कर ले तो खाने में भी स्वादिष्ट है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है और नमक हल्दी देने के कारण ये मसाला आपका एक साल तक स्टोर कर रख सकते हैं। कोई भी चाट में भी आप यूज़ कर सकते हैं। खाने में, सब्जी में ये मसाला देंगे तो उसका स्वाद ना दस गुन बढ़ जाएगा। ज़रूर ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आप लोगों को काम आएगा। चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं। कई बार होता है क्या, हमारे थोड़ा सा ही मसाला का ज़रूरत हो तो लहसुन अदरक हम इसको मिक्सर जार में पेस्ट करें तो अच्छे तरीके से पेस्ट भी नहीं होता है। कई बार किसी के घर में सीलनोड़ा भी नहीं होता है तो हम एक बेलन की मदद से किस तरह से पेस्ट तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक ग्लास। ग्लास के अंदर मैं अदरक लहसुन को डाल देंगे। फिर क्या करेंगे, बेलन के मदद से इस तरह से ना कोट लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा यहाँ पर कोई भी हमल दिस्ता या मिक्सर मशीन का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। एकदम से थोड़ा सा मसाला, इसी टाइप का मसाला आराम से आप पेस्ट तैयार कर सकते हैं। देखिए कितना आसानी से ये काम हमारा हो गया है।
कोई भी पैसे का भी खर्च यहाँ पर नहीं हुआ है। मैं चम्मच की मदद से बाहर निकल कर भी दिखा रही हूँ। टिप्स अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो अपने दोस्तों के साथ ये टिप्स ज़रूर शेयर करना। अगला टिप्स हम देख लेते हैं। चावल तो हम सभी लोग ही खाते हैं। चावल जब इस तरह के हाड़ी में ना, पतीले में हम पकाते हैं तो इसका जो ढक्कन है ना बहुत ही ज़्यादा गर्म रहता है। इसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, लेकिन एक गर्म पतीला के ढकने हम यूज़ कर सकते हैं। इससे ना हमारे गैस भी बहुत ही ज़्यादा कम खर्च होगा। तो इसके हम कैसे यूज़ करेंगे? हम तो रोटियां सभी लोग ही खाते हैं, लेकिन रोटी बनाने के टाइम ना बहुत ही ज़्यादा गैस हमारा खर्च हो जाता है। अगर हम गैस को बचाए तो बढ़िया रहेगा। कैसे हम रोटी बनाए बिना गैस के ही, चलिए देख लेते हैं। हमारा यहाँ पर चावल भी पक रहा है पतीले में, तो इसका ढक्कन ना बंद कर ढक्कन के ऊपर जो रोटियां हैं ना इस तरह से डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो गरम ढक्कन है ना हमारा रोटियां भी अच्छे तरीके से गरम हो जाएगा और तवानों का काम जो है ना वो भी हो जाएगा बिना गर्ज खर्च किए हुए ही। देखिए रोटी को इस तरह से उलट पलट कर देंगे, जिस तरह से हम तवा में रोटी करते हैं ना सेम उसी तरह से। इससे क्या होगा, आपने समय का भी बचत कर सकते हैं। कई बार देखा जाता है रोटियां तो हम लोगों को करने ही पड़ता है, जब भी हम चावल पकाए उसके ढक्कन में इस तरह से रोटियां भी हम तवा कर रख दे सकते हैं। देखिए एक एक करके मैंने सारे रोटियां को इस तरह से जो पतीले के ढक्कन है ढक्कन के ऊपर अच्छे तरीके से इस तरह से तवा कर रख दिया है सारे। इस तरह से तीन ठो रोटी को बनाकर दिखा रही हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा रोटी भी इस तरह से बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी ज़रूरत होगा आपको रोटी बनाने का जो आटा है उसको तैयार की तैयार करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, रोटियां बेलने के भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। फ्रिज से बाहर निकाल के कुछ रख देंगे, फिर जो रोटियां हैं ना आप सेक लीजिएगा, आपका रोटी फूले फूले रोटी मिनटों में ही तैयार हो जाएगा। इस रोटी को चार या पाँच दिन के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं फ्रीज़ में। कैसे स्टोर करके रखें चलिए देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर के अंदर रोटियाँ को रख देंगे, फिर न्यूज़पेपर को इस तरह से फोल्ड करके रखेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो रोटी है ना ख़राब नहीं होगा फ्रीज़ में चार या पाँच दिन के रखने के कारण भी। इस तरह से कोई भी बर्तन में आप रोटियों को रख सकते हैं फ्रीज में। फ्रीज में आप चार या पाँच दिन के लिए रख सकते हैं, ज़्यादा मत दिन के लिए रखिए तो रोटी ख़राब हो जाएगा। दो दिन बाद मैं निकल कर आपको रोटी बना के या सेक के भी दिखाऊंगी कितना अच्छे तरीके से हमारा रोटी गोल गोल होकर फूलेगी। देखिए अभी रोटी सेक के दिखा रही हूँ।
इस तरह से आप रोटी अगर तैयार करके रखेंगे जब समय हो आपके पास, तो जब आपका ज़रूरत हो तो रोटी के आटा आपका तैयार करना नहीं पड़ेगा, रोटी आप बेलने नहीं पड़ेंगे। आप फ्रिज से निकल कर एक दो मिनट के लिए रख देंगे, फिर आप रोटियाँ को इस तरह से सेक लेंगे। आपका जो रोटियाँ है ना गोल गोल होकर फूल जाएगा। ऐसा भी यूज़फुल लगे तो ज़रूर अप्लाई करना। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स भी आप लोगों को काम आएगा। चलिए अगला टिप्स हम देख लेते हैं। यहाँ पर ले लिया है एक लोहे की तवा। तवा के ऊपर मैं डाल दूंगी एक चम्मच नमक। नमक को इस तरह से डाल दूंगी, फिर इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा चाय की पत्ती। चाय की पत्ती और नमक को अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। फिर ना इसमें दे देंगे थोड़ा सा पानी। ये जो सोल्यूशन हम तैयार करने करेंगे ना, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। दोनों काम हमारा झटपट हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। चलिए इस सोल्यूशन को एक बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ पर ले लिया है एक चाय वाला छन्नी। छन्नी की मदद से ये जो सोल्यूशन है ना इसको निकाल लिया है। फिर तवे में को क्या करेंगे, तवे को वो भी दिखाएंगे। हमारे घर में जो इस तरह का कांच का जो बॉल होता है, कोई भी कंटेनर होता है, देखा जाता है ना, इसका जो पहले जैसा चमक नहीं रहता है। कोई भी आप ग्लास, कांच का ग्लास, कुछ भी चीज़ जो हमारे घर में आईना होता है ना, वो भी हम क्लीन कर सकते हैं इस मिश्रण में। देखिए हमारा जो एक कांच का जार था ना, एकदम से नए जैसा चमक उठा है। अगर आपके घर में जो आईना है ना, आप इस सोल्यूशन से क्लीन करेंगे एकदम नए जैसा हो जाएगा। हमारे घर में जो कढ़ाई का इस तरह सा ढक्कन यूज़ करते हैं ना कांच का, देखिए ये एकदम से गंदा हो जाता है, पहले जैसा चमक नहीं रहता है। अगर हम इस सोल्यूशन से इसको क्लीन करेंगे तो एकदम से क्लीन हो जाएगा और नए जैसा हो जाएगा। पानी से भी इसको क्लीन करके दिखाएंगे। चलिए पानी से क्लीन करने के बाद देख सकते हैं कितना अच्छे तरीके से चमक आ गया है। कांच का जो कंटेनर है ना, ये मिश्रण बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगला टिप्स हम देख लेते हैं। हमारे घर में जो इस तरह का लोहे के तवा हम यूज़ करते हैं ना, इसके अंदर जंग लग जाता है आसानी से ना, जंग को हम निकल भी नहीं सकते, बहुत ही ज़्यादा समय लगता है। अगर हम नमक और चाय को इस तरह से जला लेंगे, इससे क्या होगा, हमारे जो लोहे के तवा है ना, जंग लग जाता है, वो समस्या एकदम से चला जाएगा। फिर जो चाय पत्ती थी ना, चाय पत्ती लेकर एक तारे वाला एक स्क्रबर को लेकर एक या दो सेकंड के लिए इस तरह से स्क्रब कर लेंगे। फिर देखिए हमारे जो लोहे के तवा है ना, एकदम से जंग जो है चला गया है और तवे एकदम से नए जैसा हो गया है। ज़रूर ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा, क्लीन करके भी दिखा रही हूँ। क्लीन आप जब भी कीजिएगा ना लोहे के तवा को पानी जो है ना अच्छे तरीके से पोंछ लीजिएगा। फिर क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। थोड़ा सा सरसों का तेल अगर हम इस तरह से लगा कर रखेंगे, लोहे का जो बर्तन है वो कभी भी जंग नहीं लगेगा, ख़राब नहीं होगा। ज़रूर ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा, उम्मीद करती हूँ काम आएगा। अगला टिप्स हम देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक तवाले। तवाले के अंदर मैं डाल रही हूँ हमारे घर में जो इस तरह का हम मटर खाते हैं ना, कई बार सर्दियों में ना बहुत सारे मटर हम खरीद कर लेकर आते हैं, सब्जी वगैरह बनाते हैं, पूरी वगैरह। एक एक करके मटर छीलने का कारण बहुत ही ज़्यादा समय लग जाता है। आप मिनटों में ही किलो किलो जो मटर है ना सील सकते हैं कैसे। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक आयरन। आयरन को अच्छे तरीके से गर्म कर लिया है। फिर क्या करेंगे, मटर के ऊपर ना इस तरह से धीरे धीरे स्पेस करेंगे। ज़्यादा प्रेशर देकर आप पेस्ट मत कीजिएगा, इससे मटर ना गल जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके ही इस तरह से पेस्ट करेंगे। इससे क्या होगा, जो गर्मी है ना, गर्मी के कारण मटर का जो छिलका है ना आसानी से हम अलग कर सकते हैं और समय भी नहीं लगता है। एक मिनट के लिए इस तरह से करने के बाद देखिए हमारा जो मटर का छिलका है ना गर्म हीट लगने का कारण एकदम से नरम हो गया है और मटर को हम आसानी से छील भी सकते हैं। बाएं हाथ का काम हो गया है अब मटर छीलना। आपका पास ज़्यादा मटर हो तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा, आप मिनटों में ही सारे मटर के छिलके इस तरह से अलग कर सकेंगे। मैंने यहाँ पर एक छोटे से बॉल में ले लिया है पानी। पानी इसलिए लिया है क्योंकि देखा जाता है मटर जब भी हम छीलते हैं ना, मटर इधर उधर गिर जाता है। अगर हम पानी में रखेंगे तो मटर ना इधर उधर नहीं गिरेगा। ज़रूर ये टिप्स अप्लाई कीजिएगा और ये टिप्स आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। टिप्स अच्छे लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना।